विज़िपी नेता की हद्या से सवाल मुख्य मंत्री बश्राव गूंबाइन रदकिया सरकार के एक साल पूरे होने का ज़श्ट बोले बख्ष नहीं जाएंगे अपराधी मंत्री पार्ट चटेद जी की करीबी अर्पिता के घर दूसरे पर भी मिला नोटों का महाल लटाइज़िश्ट नो जिरो करोड कैश पाच किलो सोना बराम राज सभा में निलंपे दिस्तांसदों का पचास घंटे तक रिले धरना शंसत भवन में जुआरी कई पार्टियों का मिला समर्थ है पीए में मेले पर सुप्रीम कोड के फैसले से सभी संदेह दूर कानून मंतरी रिजूजू बोले मामले में निर्दाड़र बे नहीं होती सरकार की भूमिका सुप्रीम कोड के मिसी सी आई की आचिका पर सुनाय आज चो कारिकाल संबढ़ी नियमों को लेकर फैसला नमस्कार मैं उत्रशलाय आदव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी उत्रपिदेश की सियासत में से बड़ी खबर सामने आ रही है जब यूपी बेज़पी के प्रदेश अध्याक्ष स्वतंत्र देव सिंग ने अपना स्थीफा दे दिया उन्होंने अपना स्थीफा भारती जुनता पार्टी के रास्टे अध्याक्ष जेपी नड़ा को दिया लज़ेपी नड़ा से मुलाकात कर उन्हें अपना स्टीफा दिया था बता दे कि यूपी में नया प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त होना है आपको उता दे कि स्टीफे के बाद चर्चाओ का बाजार गर्म है बताया ज़ा रहा है कि जल्द ही देश के सबसे बड़े राज उत्तर प्रदेश को नए बीज़ुपी प्रदेश अध्यक्ष मिल सकता है खास बात यह है कि अगामी दोहजार चौबीस के लोक सभा चुनाओ के मदे नज़र भी नय प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ती को लेकर बीज़ुपी के अंदर काफी मन्थन हो रहा है तमामट के लिए लगाई ज़ा रही है कि स्वतंत्र देव सिंग के बाद अब यूपी बीज़ुपी का नया ध्यक्ष कौन होगा किस नय दोरे चेहरे पर बीज़ुपी दाव खेलेगी दो हजार चौबिस को मदे नजर रखते हुए क्या बीज़ुपी चौबिस को सादने के लिए ऐसे किसी चेहरे को अध्यक्ष बनाएगी या फिर पार्टी से ही किसी को ये पूरी जिम्मेदारी मिलेगी सागर थापा हमारे साथ जुड़ चुके सागर बीज़ुपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने अप्रस तीफा दे दिया है वही अगर बात किया जाए नए अध्यक्ष की तो क्या खबरे सामने आ रही है किसको अध्यक्ष बनाये जा सकता है क्या 24 को सादने के लिए बीज़ुपी किसी ऐसे चेहरे को मैदान में उतारेगी कि जो सब्सक्राइब है कि बीज़ुपी की बहुत ही मजबूत कड़ी माने जाते रहे हैं और शुरुबास से मजबूत कड़ी हाज भी थे और कल भी है उन्होंने कर अपना श्रीफा सौफ दिया है क्योंकि उनके पास तीन तीन बड़ी जिवेदारियां थी एक तो कैबिनेट मंत्री है जल सक्क्री मंत्री है उपर से विधार पर इच्प के सब्सक्राइब नेता ओपर से और तीसरी बात यूपी के प्रदेश सब्सक्राइब तोनों ने अपना श्रीफा खुदी जेपी नडडा को सौपाया दूसरी बात ये है कि चित्रकूर्ट में भाजपा की बहुत बड़ी संगठन की बाते चल नहीं है तो वहीं से 29 से 31 जला की भी आपको बता दू कि भाजपा के बिर नए प्रदेश यूपी के प्रदेश सबसे बड़ी बात महत्मुन के बात है कि इसमें कई नाम चलने एक तरफ ओपीसी दौर भी है और दूसरी तरफ ब्रामन वर्ग है जाटव वर्ग है तमाम ऐसे वर्ग है लेगिन सबसे अगर बात करूं सबसे बड़ी महर इसका प्रशाद मौरिया पर लग रही है क्योंकि सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस पर लेकर क्या अभी तक किसी भी नेता का या फिर पार्टी के किसी कारे करता है को ओधिकारिक बयान आया कोई अटकले सामने आही सागर प्रवस्ता है उसका किसी भी तरका का बयान नहीं आया है क्योंकि ये गुफ्त बाते रखी गई हैं दूसरी तरफ दिनेश शर्मा भी है जो भी डिपिस ही मुह करते थे उसके बाद चन्नौत के सांसद हैं उनका भी नाम सामने आ रहा है तो ब्रामन वर को भी बीजेपी साध साधने में लगी है दूसरी तरफ केशव प्रशाद मौरिया उनको भी साधने में लगी तो देखने वाली बात सबसे बड़ी बात यह होगी उन्तिस सब्सें जल्दी होने वाला है और भाजपा बहुत ही जल्द मान के चलिए आज ये कल में खुलासा करने वाली है साधनर आज की कोई बैठक होनी है इसको को सामनी आई कि कोई बैठक होनी है या नहीं तरह सबसे बड़ी बात आपको बना दू करें थी लिएॽ तो बीजेपी एंदिए कि दोजाज विस्का भी आजामी चुनाओं वाला है उस चीज को देखते हो इतरफ ब्रामन वर्ग है ब्रामन वर्ग में भी जिटीका का भी साथ जिया है और एक तरफ जाटा वर्ग हैं स्टी ओविसी वर्ग हैं तो इन सब को एक गड़ जोड मिला क बीजेपी चल रही है क्योंकि दोजाज 24 का चुनाओं भी आजामी चुनाओं बहुत ही बेदर जादा दूर है नजदी की होने वाला है तो वहां पे दोजाज 24 है और एक तरफ प्रदेश अध्यस्ट का गठन है तो कहीं ने का कुल मिला के बीजेपी इस तरह से अपने पा कुल सागर ये बड़ी ख़बर है और पूरे प्रदेश की नज़रे इस पट्टी की हुई है कि अगला प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा बीजेपी का इस खबर पर आप भी अपनी नज़र बनाये लख रखे फिलाल तमाम ज़ानकारी के लिए आपका शुक्रिया सागर शाजापूर में उत्तिर प्रदेश मदर्सा सिक्षा परिशाद का सेकेंडरी और सीनिर सेकेंडरी की परिख्षा फल घोशित किये गए जिसमें मदर्सा निरूल हुदा बिजलीपूरा का परिख्षा फल शत प्रतिशत रहा सेकेंडरी में चाहत्र यान ने 74 प्रतिशत नंबर पाकर प्रद्थमिस्था प्राब्द किया वे चाहत्र नाजिया और शाहिदा प्रवीन नेकरम करंभा थ週 also 679 प्रतिशत नंबर पाकर सेनियर सेकेंडरी की मुहमब गुर्फान अली 80 प्रतिशत के साथ पहले पैदान पर रहे हैं परश्या परश्या द्वारा संचालिस सेकेंडरी एवम सेनियर सेकेंडरी का रजर्ट भुषित किया गया है जिसमें हमारे सेकेंडरी में 24 बच्चों ने एक्जाम दिया था है ता 22 बच्चे हमारे पास हुए हैं सभी बच्चे अच्छे मार्क से पास हुए हैं और इसके लिए हम अपने पुरे इष्टाफ को बदाई जaysते हैं जिसके तहत 4,161 लाग बच्चों को विटामिन 1 एक ही खुड़ाक दी जा वहीं पर मुख्य शिकित्सादिकारी ने पोशन माह के सम्मध में कारियले सभागार में समयनवय समिती की बैठक की दौरान सभी प्रभारी शिकित्सादिकारीों को निर्देशित किया गया कि 9 माह से 5 वर्ष तक के सभी बच्चों को विटामीन A की खुडाक दी जाएगी यह अब्यार पूरे महीने चलेगा तो टीका करन के साथ साथ बच्चे को विटामीन A की अतिरित कुराक पिलाने का कारिकरम भी होगा साथी साथ आरन फूलिक एसीड की सीरप का वितरन भी होगा इसके अलावा आयडिनित नमत के प्रती समधाय में जाग रुपता पैदा करना अलिगड़ में चोरहा सबची मंडी के पास राजा कास्मेटिक की दुकान पर हिंदुस्तान यूनिलीवर की लीगल टीम में छापे मारी की उसे पास अदस्या टीम ने छेत्रिय पुलिस की मदद से कारवाई करते हुए करीब तीन से चार वोरी भरकर नकली सौंदर का समान उपर कोट कोटवाली लाए गया जहां पर करीब तीन से चार घंटे की कारवाई के बाद लिगल लीवर कंपनी की तरफ से आई हुई नैंतारा डेमी ने पत्रकारों से किसी भी प्रकार की जौनकारी साजा करने से मना कर दिया लकीम पुर्खीरी के नीम गौत आना छेत्र में बीते रात पांच जगहों पर चोरों ने धावा बोल दिया नगदी समेत हजारों कमाल पर हाथ साफ कर दिया सूचना पर पहुंची पुलिस ने मौके पर मुआयना किया जौनकारी के मताबिक पुलिस रोजाना इलाके में गस्त करती है फिर भी चोरी की घटनाएं नहीं थम रही है काईसे क्या चोरी हुए है कितना लगए फ़क शामान गया पूरी वादी पाईल ही और चारे जार की नगदी और पायल कि यहां पर रात में पुरिस गस्त बगएरा करने आती है आवते चले जाते हैं अच्छा आते हैं चले आते हैं चले इतना हुई है पिशनर आपके अंधर आया गया है स्केनर गया में जो पुवाय सकी शराब लगभग कितनी गया है अलिकर गांधी पार्क थाना इलाके में धर्म समाज महाविद्याले में बंदरों ने आतंक मचा रखा है बंदर को डराने के लिए एक लंगूर भी कैंपॉस में रखा गया जिसे हर महीने 9000 रुपे सेलरी दी जाती है जानकारी के मताबिक अब तक दरजनों चात्रों पर बंदर हमला कर चुके हैं जिसे परिशान होकर प्रिंसिपल ने नगर निगम को पत्र लिखा है बंदर बेसिकली जिस समय हमारे यहां सिच्छन कारे होता है उस समय बंदर एक बड़ी संख्या में अगर कालिज में आते हैं तो निशित रूप से चिच्छकों का और विद्यार्कियों का ध्यान बटकता है मतलब तुचार रूप से अध्यान अध्यापन करना यह उतना सुलब नहीं हो पाता क्योंकि बंदर एक बड़ी संख्या में आते हैं और वो लेब के आसपास या कैंटीन के आसपास अपना आतंग करते हैं टीन की सतों पर पूदना और तेज से आवाज करना तंकियों को तोड़ना बच्चों को जुन्द देखते हैं तो बच्चों के तरब कभी-कभी आकरामत भी हो जाते हैं सुनभद में अनपरा पुलिस स्वतांतर माइक्रोफोनिक प्राइबट लिमिटेट में हुई लूट के समर्थन में अंतराजय गांग के तीन लूटेरों को गिरफतार किया है पुलिस ने उनके कबजे से लूट के 4,895 रुपए और एक पिस्टल नौ और एक तमंचे के साथ दो जिन्दा कारतूस बरामत के हैं जिसके बाद पुलिस टीम को अपने डिक्षक ने 25,000 रुपए का पूरस कार भी दिया पुलिस में गिरफतारी की है इसमें अनुपरागी पुलिस अनपराथानी की पुलिस एस्टल योर सर्विलान्स ले तीन लोगों को गिरफतार किया है पंकज, मनोज और शाके ये तीनों बद्धे परदेश के रहने वाले हैं अब लकी खास खबरों में इतना ही देखते रही है प्राइम टीवी अब देख रहे हैं प्राइम